साथियों, कुंभ लग्न की किसी भी जन्म पत्रिका में चंद्रदेव जो कि इस गर्त वाले भाव, इस त्रिक भाव के लॉर्ड हैं, इसलिए उनकी दशा कभी अच्छी नहीं रहने वाली अनटिल और अनलेस यदि वो विपरीत राजयोग की स्थिति में हो। कैसे? यदि चंद्रदेव यहां विराजमान है या इस त्रिक भाव में विराजमान है या इस त्रिक भाव में विराजमान है, इसके साथ ही यदि शनिदेव की स्थिति स्ट्रांग है, बलशाली है, मान लीजिए शनिदेव लग्न में ही विराजमान है, यहां पर अपने मित्र की राशि में विराजमान है, यहां त्रिकोण में विराजमान है या फिर इस भाग्य स्थान में विराजमान है, विपरीत राजयोग की स्थिति में ही इस लग्न में चंद्रदेव फेवरेबल है, अन्यथा नहीं है। तो मेरे बहुत ही प्रिय और बेहद सम्मानित साथियों, हृदय की असीम गहराइयों से अभिनंदन, बहुत बहुत हार्दिक स्वागत। साथियों, Chandrama ki Mahadasha किस लग्न में कैसा परिणाम प्रदान करेगी, इसी पर हमारी ये चर्चा जारी है और आज बारी है कुंभ लग्न की जन्म पत्रिका को लेकर के चंद्रमा की चर्चा हम करेंगे। कुंभ लग्न यहां पर आप लिखा हुआ देख रहे हैं और 11 नंबर से ही ये जन्म पत्रिका जो है वो प्रारंभ हो रही है, ये लग्न भाव है। तो 11 नंबर से प्रारंभ होने के कारण हम इसको कह रहे हैं कि यह है एक चंद्रमा की जो <clears throat> कुंभ लग्न की जो जन्म पत्रिका है, बल्कि उसमें चंद्रदेव कैसा रिजल्ट प्रदान करेंगे। आपने थंबनेल में भी पढ़ा कि क्यों वो अनिष्टकारी दशा रहेगी। साथियों, पूरा का पूरा जो दारोमदार है वो लग्नेश का होता है कि उसने किस ग्रह को कौन सा विभाग, कौन सा डिपार्टमेंट दिया है। तो शनिदेव ने अपनी शत्रुता निभाते हुए जो चंद्रमा है उनको ये त्रिक भाव प्रदान किया, ये रोग, ऋण और रिपु का भाव प्रदान किया, इनका उनको लॉर्ड उन्होंने बनाया। अब चंद्रमा की जो महादशा है, चूंकि मारक हो गए, एक प्रबलतम मारक ग्रह कुंभ लग्न में ये चंद्रदेव हो गए हैं, तो देखते हैं कि कहां-कहां पर उनकी प्लेसमेंट और कब उनकी जो महादशा है, चूंकि 10 वर्ष की उनकी महादशा होती है, वो इस जातक की कैसी रहने वाली है। यदि अभी तक अपने आपने अपने लग्न से संबंधित एपिसोड नहीं देखा है तो यहाँ आई बटन में हम आपको उसका लिंक प्रोवाइड कराने, जाकर के आप जरूर देखिए। तो साथियों, शुरुआत हम करेंगे लग्न से ही शुरुआत करेंगे। यदि चंद्रदेव लग्न में ही विराजमान है, ऐसा जो व्यक्ति है वो डिसीजन सही समय पर ले ही नहीं पाता, समय बीत जाता है और वो हाथ पर हाथ धरा बैठा रहता है। अनिद्रा की समस्या इनको चंद्रदेव की दशा अंतर्दशा में जरूर रहती है। डिप्रेशन, एंजाइटी और ओवर थिंकिंग चंद्रमा की दशा अंतर्दशा में जरूर करते हैं। एक अज्ञात भय बना रहता है कल को लेकर के कि कहीं कुछ ऐसा ना हो जाए, कहीं कुछ वैसा ना हो जाए। ये सारी स्थितियां चंद्रमा की दशा अंतर्दशा में रहती है।
साथियों, यदि चंद्रदेव इस द्वितीय भाव में विराजमान हो जाएं तो पैतृक संपत्ति इनको या तो मिलती नहीं या जितना इनका हक बनता है उससे बहुत ही कम मिलती है। अपने ही खानदान के लोग इनकी तरक्की से जलते हैं। ये थोड़ी भी तरक्की कर ले तो कैसे टांग खींच करके इनको पीछे लाया जाए, इस प्लानिंग में वो लग जाते हैं। हालांकि यहां पर जो इनकी वाणी है वो मीठी होती है चंद्रमा के प्रभाव से, लेकिन इनकी मीठी वाणी का भी लोग गलतफहमी के कारण गलत कई बार अर्थ निकाल लेते हैं। साथियों, यदि चंद्रदेव इस तृतीय भाव में विराजमान हो तो ये भी स्थिति इनके लिए ठीक नहीं है। यदि ये रिस्क लेकर के कोई कार्य करते हैं, बड़ा जोखिम उठा करके, तो उसमें इनको कभी भी लाभ नहीं होता। अपने ही भाइयों, खासकर छोटे भाइयों से कोई बहुत बड़ा धोखा, जिस प्रकार से कि उनका बिजनेस हड़प लिया जाना, इन, इनका बिजनेस उनके द्वारा, ये सारी चीजें यहां पर स्पष्ट रूप से देखने को हमें मिलती है। साथियों, चंद्रदेव यदि इस चतुर्थ भाव में विराजमान हो जाए, ये भी स्थिति ठीक नहीं है। उच्च के जरूर हो गए, लेकिन आप ये मत भूलिएगा कि मारक ग्रह, मारक ग्रह उच्च का ठीक रिजल्ट नहीं देता है। यहां बैठ करके ये इनको अपनी माता के साथ में मतभेद देगा, माता से संबंधित चिंता देगा। भूमि में भी यदि इन्होंने निवेश किया है तो उसमें भी इनको घाटा जरूर मिलेगा या पैसा फंसना। अपना वाहन ये चाहते हुए भी नहीं खरीद पाएंगे, अपना स्वयं का घर चंद्रमा की दशा अंतर्दशा में कभी भी ये बना नहीं पाएंगे। एक और बात, चंद्रमा की दशा अंतर्दशा में ये हो सकता है कि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की तरफ आकर्षित हो, जिसकी वजह से इनका जो दाम्पत्य जीवन है उसमें भी खटास आ सकती है। साथ ही यदि चंद्रदेव इस पंचम भाव में विराजमान हो जाए तो ये संतान में अननेसेसरी डीले इनके जरूर कर देगा। यदि इन्होंने शेयर मार्केट में पैसा लगा दिया तो चंद्रमा की दशा अंतर्दशा में कपड़े तक बिकने की हालत में ये आ जाते हैं। संतान होती नहीं, होती भी है तो उद्दंड होती है, और प्रेम में इनको प्रेमी या प्रेमिका जो है वो डंप करके जरूर चला जाता है। साथियों, चंद्रदेव यदि यहां पर ऑन साइन के अपने ही राशि में अपने ही स्थान पर यदि विराजमान है और यहां पर यदि विपरीत राजयोग की एक शर्त और पूरी हो रही हो, तब तो ये जीवन की एक सर्वोत्तम दशा साबित होगी। विपरीत राजयोग क्या कि छठे, आठवें और बारहवें भाव का जो लॉर्ड है वो छठे, आठवें या बारहवें भाव में ही बैठा हो, तो वो स्थिति पूरी हो रही है। अब शनिदेव यदि स्ट्रांग पोजीशन में है, लग्नेश अच्छी स्थिति में है, यदि शनिदेव लग्न में ही विराजमान है या चतुर्थ भाव में या पंचम भाव में या इस नवम भाव में विराजमान है, तो विपरीत राजयोग की स्थिति होगी। तो विपरीत राजयोग यदि बन गया तो चंद्रमा इनको छप्पर फाड़ करके देगा, पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ दोनों सुखद बना देगा। लेकिन यदि विपरीत राजयोग नहीं बना तो यहां रहते हुए भी चंद्रदेव जो है वो इनके खर्चे जरूरत से ज्यादा कर देगा। विदेश में जाकर के कोई बड़ा धोखा इनको जरूर मिलता है।
साथियों, यही चंद्रदेव यदि इस सप्तम भाव में विराजमान हो जाए तो चंद्रमा की दशा अंतरदशा में भूल जाइए कि शादी होगी, कोई ना कोई बहाना बनेगा, शादी की बात थोड़ी सी आगे जाएगी, फिर दस कदम पीछे हो जाएगी। इस प्रकार से कोई ना कोई बहाने से शादी आपसे दूर होती चली जाती है और शादी हो भी जाए तो दाम्पत्य जीवन में खटास और कई प्रकार ये तलाक की स्थिति भी यहां पर निर्मित करते हुए देखा गया है। साथियों, यदि चंद्रदेव इस अष्टम भाव में विराजमान हो जाए, फिर वही स्थिति जो अभी हमने चर्चा की, विपरीत राजयोग यदि निर्मित हो रहा है तो चंद्रमा की दशा इनके लिए भाग्योदय कारक होगी, सब कुछ इनको प्रदान करने वाली होगी। लेकिन यदि विपरीत राजयोग नहीं है तो यहां बैठ करके चंद्रमा यदि नौकरी पेशा है तो नौकरी के ऊपर तलवार लटका देता है, सरकारी नौकरी करते हैं तो विभागीय जांच या रिश्वत के किसी कार्य में ये फंस जाते हैं। चंद्रमा की दशा अंतर्दशा में ससुराल पक्ष से किसी न किसी प्रकार का षड्यंत्र इनके ऊपर अवश्य ही किया जाता है। साथियों, यदि चंद्रदेव इस भाग्य स्थान में विराजमान हो जाते हैं तो भाग्य कभी भी इनका साथ नहीं देता। जिस किसी भी कार्य में हाथ लगाएंगे, चाहे वो करोड़ों की होगी, इनके हाथ लगाते ही वो दो धेले की भी नहीं रह जाएगी। व्यक्ति जो है वो भगवान तक को गालियां देता है कि जब भगवान ने मेरे लिए कुछ नहीं किया तो मैं भी धर्म का पालन क्यों करूं। साथियों, यदि चंद्रदेव यहां विराजमान हो जाए, यहां वो हो गए एक मारक ग्रह, एक तो मारक और ऊपर से ये नीच राशि के हो गए वृश्चिक में, कुख्यात ये होंगे, अपने कार्य के द्वारा, अपने बुरे कार्यों के द्वारा अपना नाम करेंगे। पिता की संपत्ति को कैसे तीली लगाई जाती है, पैतृक संपत्ति कैसे बर्बाद की जाती है, बहुत अच्छा उदाहरण यहां पर ये आपको देख के जरूर जाएंगे। जीवन में अस्त व्यस्तता भरपूर होती है, अनुशासन होता क्या है उसमें समझते ही नहीं, पिता से कभी भी इनकी नहीं बनेगी। और यदि ये कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी भी करते हैं तो उसमें चंद्रमा की दशा अंतर्दशा में इनका सिलेक्शन कभी नहीं हो सकता। साथियों, यदि चंद्रदेव इस एकादश भाव में विराजमान हो जाए तो <clears throat> ये हर एक फील्ड में अपनी रुचि रखेंगे कि मैं ये भी करना चाहता हूं, ये भी करना चाहता हूं, ये भी करना चाहता हूं, लेकिन सीख कुछ भी ये नहीं पाते हैं। अच्छी खासी आय इनकी चलती हो, वो भी चंद्रमा की दशा आते ही बिल्कुल खत्म हो जाती है। और ऐसे लोग जो कि कल तक इनके साथ में खड़े थे और बड़े-बड़े वादे करते थे, चंद्रमा की दशा आते ही सब अपना अपने रास्ता निकल के चले जाते हैं। साथियों, यदि चंद्रदेव इस व्यय भाव में विराजमान हो जाए, ये भी स्थिति अच्छी नहीं है। विदेश जाकर के जॉब के नाम पर, शादी के नाम पर, व्यवसाय के नाम पर कोई बड़ा धोखा इनको जरूर मिलता है, चाहे जितना रुपया कमा ले, क्योंकि ये व्यय भाव में बैठ गए हैं, पैसा इनके पास बचता ही नहीं है। और वृद्ध अवस्था में अर्थात सत्तर वर्ष की आयु के बाद भी हो सकता है कि इनको नौकरी करनी पड़ जाए। तो ये सारी स्थितियां हैं। और <clears throat> ये श्रृंखला अभी हमारी आगे भी जारी है, क्योंकि मीन लग्न जो है वो चंद्रमा की दशा को लेकर के अभी हमारे बाकी है इस स्थिति में।
जीवन में किसी समस्या का सामना कर रहे हैं, जैसे कि शादी में देरी होना, पति पत्नी में मनमुटाव या तलाक तक की नौबत आ जाना, संतान का प्राप्त न हो पाना, नौकरी या धन प्राप्ति में बाधा आना, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में किसी न किसी प्रकार की बाधा आना, तो आज ही अपनी जन्म पत्रिका का संपूर्ण विश्लेषण करवाएं और पाएं समस्या से सदैव के लिए मुक्ति।
तो आइए साथियों, अब बढ़ते हैं आज के हमारे कमेंट के चरण की तरफ। और पहला ही जो कमेंट है वो यश देवड़ा जी ने लिख भेजा है, जय गुरुदेव। तो यश जी, आशीर्वाद हृदय की असीम गहराइयों से। साथियों, अगला कमेंट पूजा सोनी जी का है और आपने पूछा है कि seventh lord Mangal in eleventh house is Mangal dosh, no planet in seventh house. देखिए, आप <clears throat> एक चीज समझ लीजिए कि किसी भी लग्न की जन्म पत्रिका हो, हम यहाँ पर एक खाली जन्म पत्रिका लेते हैं उदाहरण के स्वरूप। ये रही खाली जन्म पत्रिका। <clears throat> जैसा कि आपने कहा कि आपके सप्तम भाव का लॉर्ड मंगल है, हो सकता है कि आपकी वृषभ लग्न की जन्म पत्रिका हो। खैर, तो मंगल यहां विराजमान होना जातक को मंगली नहीं बनाता। यदि इन भावों में कहीं मंगल है तो ही वो जातक मंगली होता है। 1, 4, 7, 8 और 12, ठीक है, तो आप निश्चित रूप से मंगली नहीं है। साथियों, अगला कमेंट आशिया पाल जी का है, गुरुजी 2024 में मेरे हस्बैंड को किस रंग की कार लेनी चाहिए जो उनके लिए शुभ हो? उनका सिंह लग्न है, फिफ्थ हाउस में गुरु चंद्रमा और मंगल की युति है और थर्ड हाउस में शनि और शुक्र है, सेकंड हाउस में सूर्य और बुध है। जरूर बताएं, जरूर बताएंगे आशिमा जी। तो मैजेंटा रंग की कलर जो है वो आपके पतिदेव को जरूर लेनी चाहिए, वो शुभ रहेगी, भाग्योदय कारक रहेगी। तो साथियों, आज के लिए केवल इतना ही और इसी मंगल कामना के साथ में कि आप सभी स्वस्थ, समृद्ध और शांतिपूर्वक जीवन व्यतीत करें। नमस्कार।